हालो दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल ग्यान रुच्ची में बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको छट पूजा का पूरा वीडियो दिखाएंगे दोस्तों आप सभी लोग हमारी वीडियो पर बने रहेगा वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा हम आपको पूरी पूजा दिखाएंगे साम की भी पूजा दिखाएंगे और सुबा की भी पूजा हम आपको दिखाएंगे किस तरह से चट पूजा होती है तो ये यह पूजा रखी है और हम सभी लोगों को बुलाया है तो यहाँ पर बहुत सारे लोग आए हैं जो कि पार्क में एकठे हुए हैं और यह सारी महिलाएं है जो कि बाहर की रहती है हमारे यहाँ तो यह सब लोग छट पूजा करती हैं तो देख सकते हैं आप लोग कि यह सभी लोग पूजा कर रही है और गीत गा रही है यह साम का सीन है जो कि 6 से 7 बजे के करीम में जो पूजा होती है उस टाइम का यह वीडियो है हम आपको सुबा का भी पूरा वीडियो दिखाएंगे बस आप सभी लोग हमारी वीडियो को देखते रहेगा पसंद आती है तो लाइक करना सेयर करना और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना तो चलिए आप सभी लोग देखिए और आनन बेजिये किस तरह से 6 मैया को मनाते हैं यह लोग कैसे पूजा की जाती है और चटी पूजा का जो भी विधान है कठीन है क्योंकि तीन दिन की पूजा होती है और यह बहुत ही सुखफलदाई पूजा होती है घर परिवार के लिए बच्चों के लिए पती के लिए सब लिए यह बहुत ही अच्छी पूजा है ये जो पार्क है ये हमारे पडोस में ही पार्क है तो यहीं पर हम सब लोग आये हुए हैं साम के समय बुलाया गया था और सुबह के लिए भी बुलाया गया था तो पहले हम लोग साम को आये हैं तो देखिए ये साम की आरती इन लोगों ने कर ली है और माता जी को मना रही हैं ये लोग अच्छे अच्छे से गीत गा रही हैं और गीत जो भी हैं इनके परिवार के सभी लोग आये हुए हैं बच्चे पती सब के साथ में हैं तो यहाँ पर 6-7 महिलाएं हैं जो की पूजा कर रही है और जो बाकी की महिलाएं आप देख रहे हैं जो बाकी की बीड दिखाई दे रहे हैं यह सभी लोग पूजा देखने के लिए आए हैं सुबा सब लोग इसी तालाब में खड़े होकर सुरिदेव को आर्द देंगे इस से पहले यह पूजा नहीं देखिए आज पहली बार यह पूजा मैंने देखी है तो मुझे बहुत अच्छी लगी तो इसलिए मैंने सूचा कि यह वीडियो हम आप लोगों के साथ भी सेयर करें ताकि आप लोग भी इस पूजा को देख सकें कि छटी मैया की पूजा कै से की जाती है ऐसी भी मानिता है कि छटी मैया हर किसी की मनो कामनाय पूरी करती है जो भी सुरद्धा भाव से इस पूजा को करता है इस व्रत को करता है छटी मैया सभी की मनो कामनाय पूरी करती है सुख सभाग प्रदान करती है तो देख सकते हैं आप लोग यह साम की पूजा संपन हो चुकी है और ये लोग अपना-पना सामान जो भी था वो सब लोग अपने-अपने डलिया में ले करके सर के उपर डलिया रख करके अपने-अपने घर जा रहे हैं और सुबा के समय ये लोग फिर से आएंगे फिर से इस पूजा को करेंगे यहीं पर आना है दोबारा तो आप लोग देख सकते हैं कि यह सबी लोग अपना अपना जो भी पूजा का सामान था सब लोग लेकर के खड़े हो चुके हैं इस डलिया में तरह तरह के जो फल है जो कि सीजन में इस समय मिल रहे हैं वो सारे फल डलिया में है और यह सब अपना सामान उसे तरह से उठा कर लेकर घर जाएंगे और सुबा फिर से पूजा करने आएंगे यहाँ पर हम सब ही लोग आये थे तो हम सब लोग भी जा रहे हैं छती मया के पर छू करके उनका आशिरवाद ले करके जा रहे हैं और सुबा सुबा जब सूर देव निकलेंगे तो ये पूजा फिर से सुरू होगी तो हम फिर से आ गए हैं सुबा सुबा देख सकते हैं आप सुबा का समय है सूर देव निकल चुके हैं और ये पूजा भी प्रारम्ब हो चुकी है तो सुबा की पूजा में क्या होता है आप लोग देखिए ये जो हम आपको वीडियो इस टाइम दे रहे हैं तो ये हमने छे बज़े के करीब सूट किया है और ये लोग चार बज़े के करीब ही यहां आ गई थी चार बज़े से ये छटी मैया की पूजा आराधना कर रही थी और अब जब सूरिदेव उदित हो रहे हैं तो ये लोग अपना सूरिदेव को आर्थ देंगी पूजा करेंगी छट मैया को मनाएंगी तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि एक एक करके जितने भी महिलाएं व्रथ थी वो सब आएंगी इसे तालाब में और सूरिदेव को आर्थ देंगी है द्या के लिए पढ़के फूआ के द्या के लिए पढ़के फूआ के हुआ हुआल है खाओट जितने गसे ऐसमें थाया हुआ है वा कώς आड़े चैसित, पन्हतर समय औाय लूस्ना टौस्त करते हैं कहीं जो आपनाएं कहांगे लोड़े? लोगद वारे? आतराफaiser भी分 करते हैं कहिए भी कहांगे? बाल Łँ कहांगे? हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हाँ है हुआ हुआ है भी माई नाय उन्हाद रेखुटे शाद पनी इन नाय वनाय लख गिंगें इस नहीं विब का नहीं जाएक दरियन झाल झाल